बिग बॉस सीजन 14 से एविक्ट हो चुकी है कविता कौशिक। के बारे में कई सारी बाते की हैं और उन्होंने ये भी बताया है कि आखिर उन से गलती कहा हुई है जिसकी वज़े से दर्शकों ने उन्हें कम वोट दिये। जो उन्होंने प्ले किया है मेरे घर में गुस्ते के सिंथे के साथ से जो गेम उन्होंने शुरू की मैं उस गेम में आ गई और उनकी बातों पे उनके विक्टम कार्ट प्ले करने पर विश्वास कर लिया मुझे ऐसा लगा हाँ ये विक्टिम है देखिए कई चीज़ अब कॉस्ट शो में बिल्ट अप दिखाया नहीं गया है क्योंकि 24 गंटे का content होता है रोज का जिसमें से रोज का सिर्फ 40-45 मिनिट साब दिखा सकते हैं जी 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 तो गेम की भी स्ट्राटेजी होती है कि audience का reaction involvement क्या built-up दिखाने क्या नहीं दिखाने वह होता है तो उससे में को कोई नाज़की नहीं है क्योंकि जब आप Big Boss जैसा show sign करते हो तो आपको यह पता होना चाहिए कि भाई आपका एक पहलू दिखाया जाएगा हो सकता है जरूरी पहलू ना जिससे लोग गुम्रा हो जाए इसी बात के पैसे दवा के जुलिये हैं हमने और मेरी गलती यह है कि मैं मैंने आइ बिलीव धिन वो जो विक्तम कार्ट प्ले कर रहे थे घर में गुस्ते के साथ ही उन्होंने मुझे रूबीनाजी के खिलाफ और सारे घरवालों के खिलाफ बढ़काना शुरू किया कि भई उन सब ने इनको आइसोलेट कर दिया है इन्होंने मेरे कंदे पर स्टेज पर जिम्मेवारी टाल दी कि भईया इंडस्ट्री में चार-पांच दोस्तों में से मैं एक हूँ जो सुके मेरे लिए थोड़ा सा सुप्राइजिंग था क्योंकि मैं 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 पर की जब मारी उसके सथ की कि मुझे उस शूटिंग उनके साथ पी थी वह को वह भी सारे सुन आई प्यां श० wanna खेंव कर दिया तब जाए जो 거죠 दो हजार पाँच से लेकर दो हजार बीस तर गयाने कि पंदरा सालों में मैं उनको तीन बार मिली हूँ और यह तीन वाकिये मैं बार बार गिनवाए हैं कि एक बार तो डॉग शेल्टर में क्योंकि मुझे किसी ने मेरे को डॉग्स के लिए कुछ करना था तो मैं जानना चार हो इस मुलाकात में हमारी बातचीत मैं और तुम भी अगर मिलेंगे कही तो एक जेनरिक बातचीत होगी और पहले कभी मिले हुए हैं तो हम कहां इतने सालों में क्या हुआ होआ हमारी राइब ज मु loss by कि यह फैक्यार पाटिश किया और पारवर्ण मेरे हजबन ने इन्वाइट कि रहा है तो जो कई जगा दिखा रहे हैं तो फोटो की फोटो मेरे पार्टी की फोटो मेरे शारुखान साथ के साथ बी तो ऐसा तो है निकिव मेरे दोस्ते काश होते तो वो पाटी फिर वहाँ पर मैंने उनसे पूछा भाई सिंगल हो कोई मतलब या गल्फरिंड है या मैं कोई मिलाद हूं अपनी सहली या बहन जैसे हम करते हैं ना बातें तो मुझे पते से था कि वह सिंगल है फिर लॉक्डाउन के टाइम पे जब हम देख रहते कि लोग अ करो मेरी अपनी सवक्राइब है कि अपना टाइम पास करो अब क्या करें यह तो सिचुएशन ऐसी है कि सब अकेले हो गए तो इसमें ऐसी कोई पर्सनल बात भी नहीं है जो भाई शेयर कर ली अरे लॉग डाउन उस दौरान मैंने कई लोगों को फोन किया जो सिंगल है मेरे फ्रेंज मैंने इनको भी किया इन्होंने मेरे से का कि भाई तुम अच्छा खाना बनाती हो इंस्टाग् थी कि भाई मैंने उनको कोई कमी नहीं है वो भी रेसीपी देख देखके मोबाइल से अपना रेणवीर बरार साथ की देखके बना सकते हैं लेकिन वह साथ की उनका अकेला बन बाटने के लिए लॉग डाउन में मैंने उनके लिए अपने हाथ से कोई चीज बनाई यह इस बात का प्रतीक है कि मैं एक मेरा गुड़नेस का जेस्चर था जो घर के बाहर मैं उनको मैंने दिखाया शायद इसलिए उन्होंने मुझे ये कहा कि मैं बिग बॉस में जा रहा हूं तो कवीता तुम भी मेरी थोड़ा प्रोमोशन कर देना क्योंकि मेरी आवास थोड़ी बु होगी क्योंकि हर साल और भी ऑफर हुआ तो उनको ये वाद पता रहे हैं घर के अंदर घुस्ते के साथ ही मैंने देखा कि वह बिल्कुल विक्तम हो रहे हैं कि भाई इसलेट कर दिया और वो हर चीज में विक्तम कार्ट प्ले कर रहे थे मैं काफी देर मैंने जहली ये बात लेकिन फिर मैंने रिएलाइज किया कि इस इनसान को दोस्त की जरूरत हिए इनको चमचों की जरूरत है इनको ऐसे सपोर्ट की जरूरत है जो इस गेम में उनकी इमिज बिल्डिंग करें चमचा बनके जो अप जो एपिसोड चलने इसमें आप देखी रहेंगे